सो हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे Resonance और mesomeric effect. ठीक है, ये आपका ऑर्गेनिक Chemistry का, जनरल ऑर्गेनिक Chemistry का इम्पोर्टेंट टॉपिक है और बेसिकली उनके लिए है जो कंपटीशन या बीएससी ग्रेजुएट्स के स्टूडेंट्स हैं। ठीक है, तो इसमें Resonance को हम इजी वे में देखेंगे कैसे आप इसके कॉन्सेप्ट, सबसे पहले आपको दिमाग में रखना है कि हमें कॉन्सेप्ट हम जो बता रहे हैं, ठीक है, उसके पीछे लॉजिक आपको ढूंढना है। ठीक है, क्योंकि कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा तो चीज़ें आपका स्टेबल रहेगा। ठीक है, अदरवाइज़ वो भूल जाएगा या अनस्टेबल हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे Resonance मैंने इसमें पहला स्ट्रक्चर ड्रा किया है वन थ्री ब्यूटाडाइन। आपने आईयूपैक नोमेनक्लेचर पढ़ा होगा जिसमें सिंपल आपका कंपाउंड है वन थ्री ब्यूटाडाइन, इसको हम कॉन्जुगेटेड सिस्टम बोलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले वन थ्री ब्यूटाडाइन क्यों बोल रहे हैं, यहाँ पे अगर देखिए नंबरिंग हम यहाँ से देंगे वन टू थ्री फोर, इधर से भी डबल बॉन्ड है तो यहाँ से भी आप दे सकते हो वन टू थ्री फोर। ठीक है, डबल बॉन्ड देखो अगर तो वन टू थ्री मतलब वन और थ्री पे आपका क्या है, डबल बॉन्ड है, तो इसलिए हम वन थ्री चार कार्बन है। ठीक है, इसलिए हम क्या बोल रहे हैं, ब्यूट डाइन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड कितने हैं, टू हैं। ठीक है, दो के लिए हम लिखते हैं डाइन, इसलिए इसका नाम हो वन थ्री ब्यूटाडाइन। ठीक है, एक कॉन्जुगेटेड सिस्टम है, कॉन्जुगेटेड मतलब क्या है, जिसमें सिंगल और डबल बॉन्ड, तो इसको हम कॉन्जुगेटेड इसीलिए बोल रहे हैं कि डबल और सिंगल बॉन्ड क्या है, एक कॉन्जुगेशन में। ठीक है, तो ये आपका क्या हुआ, वन थ्री ब्यूटाडाइन इसका नाम हो गया आईयूपैक। और दूसरा दू, दूसरा क्या इसका करेक्टरिस्टिक्स है कि ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम है। ठीक है, कॉन्जुगेटेड किसको बोलोगे, जिसमें सिंगल और डबल बॉन्ड अल्टरनेट पे होंगे। ठीक है, दूसरा है आपका विनाइल क्लोराइड। विनाइल क्लोराइड की अगर हम बात करें तो लोन पेयर और डबल बॉन्ड यहाँ पे कॉन्जुगेशन में है। ठीक है, तो यहाँ पे कंडीशन है या तो आपका लोन पेयर और डबल बॉन्ड कॉन्जुगेशन में हो, या triple bond lone pair conjugation में हो, या सिस्टम कॉन्जुगेटेड हो। ठीक है, मतलब alternate single and double bond compound में प्रेजेंट होना चाहिए। ठीक है, जैसे बेंजीन है, बेंजीन क्या है, एक साइक्लिक सिस्टम है जिसमें alternate single and double bond है। तो यहाँ पे हम आ, ये देखेंगे कि Resonance ऐसे कंपाउंड जिसमें alternate single and double bond हो वो Resonance शो करेगा उस कंपाउंड। ठीक है, या हम कह सकते हैं कि कॉन्जुगेटेड सिस्टम है तो वो क्या शो करेगा, आपका Resonance शो करेगा, या आपका लोन पेयर और डबल बॉन्ड अल्ट कॉन्जुगेशन में हो। ठीक है, फिर अगर हम बात करते हैं बेंजीन की, अगर हम बात करें तो बेंजीन में क्या होता है, ये काफ़ी रिएक्टिव मॉलिक्यूल होता है। रिएक्टिव मॉलिक्यूल मतलब स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी वहाँ पे, लेस हो जाएगी। ठीक है, Do not do not contain pure double bond character, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें alternate single double bond exchange होते रहते हैं, ठीक है। इसमें केवल आपके इलेक्ट्रॉन क्लाउड का एक्सचेंज होता रहता है कि डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड से एक्सचेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से एटम में कोई चेंज नहीं होगा, एनर्जी में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। बल्कि लो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डबल बॉन्ड का है वो कहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, सिंगल बॉन्ड की जगह पे, ठीक है। <clears throat> तो इसीलिए मैंने लिखा do not contain pure double bond character, ठीक है। तो अगर इसका आप कैलकुलेशन या फिर मशीन्स के थ्रू देखोगे तो इसका जो प्योर डबल बॉन्ड करेक्टर होना चाहिए, जो बॉन्ड लेंथ डबल बॉन्ड का होता है वो एग्जैक्टली नहीं होता है इसमें, क्योंकि इसमें अल्टरनेट मतलब एक्सचेंज होता रहता है सिंगल एंड डबल बॉन्ड एक दूसरे में, ठीक है। इससे इनका बॉन्ड लेंथ क्या होता है, इन बिटवीन आता है, ठीक है। दूसरा बात हम बोलते हैं रॉबिन्सन एंड इनगोल्ड, ये दो साइंटिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिए Resonance के बारे में, ठीक है। mesomeric Resonance टर्म दिया है, किसने दिया, रॉबिन्सन एंड इनगोल्ड ने। इन्होंने एक चीज़ और बताया कि आपका बेंजीन जो है उसमें आपका alternate single and double bond बदलते रहते हैं, एक्सचेंज होते रहते हैं, ठीक है। तो different structural formula arrangement of electron pair different, ठीक है। स्ट्रक्चरल फार्मूला क्या है यहाँ पे, डिफरेंट है, और अरेंजमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ पे क्या है, डिफरेंट पाया जा रहा है, ठीक है। तो mixture of all of them का रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर, इस तरह के हम एक स्ट्रक्चर को क्या बोलेंगे, रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर। तो इस तरह के कंपाउंड को different structure formula arrangement of electron pair is only different, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन का अरेंजमेंट यहाँ पे डिफरेंट है, मिक्सचर ऑफ देम क्या कहलाएंगे, रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर, या हम इसको कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर बोल सकते हैं, या हम इसको कैनोनिकल स्ट्रक्चर बोल सकते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, हाइब्रिड स्ट्रक्चर और Resonance हाइब्रिड, ठीक है। ये क्या होता है, हाइब्रिड मतलब क्या है, ये दो स्ट्रक्चर को हम एक स्ट्रक्चर रिप्रेजेंट कर सकते हैं और इसको हम बोलते हैं हाइब्रिड स्ट्रक्चर या रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। दूसरा, हाँ एक और चीज़ बतानी है, इसमें जो आपका जो साइन है, ये साइन शो कर रहा है कि दोनों मॉलिक्यूल एक दूसरे में Resonance शो कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा आप हम आते हैं इसके एग्जाम्पल्स, ठीक है। Resonance के जो एग्जाम्पल्स हैं, जैसे इसमें आप देखोगे कि ये आपका है benzoic, substituted benzoic acid. Substituted क्योंकि यहाँ पे मैंने डिफाइन नहीं किया कि ये सी एस थ्री है कि सी टू एस फाइव है, इसलिए हम इसको बोलते हैं सब्सटीट्यूटेड बेंज सब्सटीट्यूटेड एसिड, ठीक है, या सब्सटीट्यूटेड कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, आपका लोन पेयर, आपको पता है कि ऑक्सीजन के पास एट इलेक्ट्रॉन रहेंगे, two two four two six two eight. एक लोन पेयर यहाँ पे शिफ्ट हुआ, डबल बॉन्ड बनाया। जब डबल बॉन्ड बनाया तो यहाँ पे चार्ज क्या हो जाएगा, प्लस का आ जाएगा, ठीक है। क्यों आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जब डबल बॉन्ड बनेगा तो वैलेंसी ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। हमें रखना कितना है, टू रखना है, इसलिए यहाँ पे चार्ज हो जाएगा प्लस का, ठीक है। दूसरा क्या होता है, ये आपका जो डबल बॉन्ड है यहाँ पे ऑक्सीजन पे शिफ्ट हुआ और ऑक्सीजन पे शिफ्ट होने की वजह से आपका two to four, two to four to six, यहाँ पे अगर देखिएगा तो लोन पेयर जितने एट हैं तो एट ही मतलब कि लोन पेयर थ्री हैं, थ्री मीन्स सिक्स इलेक्ट्रॉन हैं और टू ये एट हो गए। चार्ज आपका शिफ्ट हुए, ये वाला चार्ज कहाँ पे शिफ्ट हो गया, इस ऑक्सीजन पे शिफ्टिंग हो गया, ठीक है। तो इस तरह के हम स्ट्रक्चर को क्या बोलेंगे, रिजो-, रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर। इसमें एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है, हमेशा ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें इलेक्ट्रोनिगेटिव पे आपका कौन सा, अ, चार्ज होना चाहिए इलेक्ट्रोनिगेटिव पे, जैसे इलेक्ट्रोनिगेटिव आइटम, यहाँ, यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखनी है, आपने देखा यहाँ पे क्या है, oxygen, oxygen is the electronegative elements, ठीक है। इस पे हमेशा, आ, हमेशा आपको ध्यान रखना है कि हमेशा चार्ज कैसा होना चाहिए, ये अपने को निगेटिव चार्ज में ही एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अगर इस पे पॉजिटिव चार्ज रख दिया तो ये क्या हो जाएगा, अनस्टेबल स्ट्रक्चर हो जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों स्ट्रक्चर में कौन सा सबसे ज़्यादा स्टेबल है, ये स्टेबल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज है, बट दोनों स्ट्रक्चर एक दूसरे के रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर कहलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि आपको ध्यान रखना है कि इलेक्ट्रॉन कितने ऑक्सीजन पे होते हैं, हर आइटम आठ इलेक्ट्रॉन रखता है, तो वहाँ पे अगर ट्रांसफ़र हो रहा है तो बैलेंसी का, आ, वहाँ पे आपको देखना है, ठीक है। बैलेंसी अगर ऑक्सीजन का टू हो, होता है, थ्री हो रहा है तो आप पॉजिटिव चार्ज लगा दो, ठीक है। तो इस तरह से आपको बैलेंस करना है। बेंजीन के बहुत सारे रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप देख सकते हो, इसका वन 3 butadiene इंपॉर्टेंट है। इसका क्या है, मैंने क्या किया कि इस डबल बॉन्ड को यहाँ पे शिफ्ट कर दिया, ठीक है, और ये चार्ज इस कार्बन पे आ गया। तो यहाँ पे देखो, अगर आपने यहाँ से, अ, इसको हटाया तो ऑक्सीजन का, इस कार्बन का वैलेंसी कितना हुआ, टू एक थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे आपने इलेक्ट्रॉन हटाया इसलिए अब चार्ज कितना कौन सा हो जाएगा, पॉजिटिव। यहाँ पे डबल बॉन्ड शिफ्ट हो गया और ये अपने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस पे बढ़ा दिया तो कैसा चार्ज हो जाएगा, माइनस चार्ज हो जाएगा। तो इस तरह से रिजोनेटिंग, आइदर आप इस ये रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रा करो या फिर ये ड्रा करो, ठीक है। तो इसके ये सारे रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। इसको हम बोलते हैं वन थ्री ब्यूटाडाइन क्योंकि वन और थ्री पे क्या है, डबल बॉन्ड है। कितने डबल बॉन्ड है, दो डबल बॉन्ड है। ब्यूट क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पे चार कार्बन है तो इसलिए इसका नाम हो गया वन 3 butadiene, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड भी एक इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल है जो रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर शो करता है। तो यहाँ पे कार्बन इस बॉन्ड को यहाँ पे शिफ्ट करोगे तो ये कितना बॉन्ड को शो करेगा, थ्री, और यहाँ से जब जाएगा तो यहाँ पे ऑक्सीजन आ, किस तरह का बॉन्ड शो करेगा, निगेटिव, ठीक है। यहाँ पे क्या हो, पॉजिटिव आ जाएगा पहले, तो ये आपका स्ट्रक्चर बनेगा, फिर ये स्ट्रक्चर आप बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉन कितना एट होना चाहिए, अगर कम ज़्यादा है तो आपको यहाँ पे बैलेंस करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट स्ट्रक्चर हम बात करेंगे कि एक्सप्लेनेशन,